आज है संडे और संडे के दिन हमारा पेश होता है संडे कमेंट्स बॉक्स। इसमें आपके सवालात इस वीडियो में शामिल होते हैं और उनके जो जवाब होते हैं वो मैं देने की कोशिश करता हूँ। तो आज के आपके कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग सवालात है जो मैंने इस वीडियो में शामिल किए हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर दबा लीजिए, क्योंकि मैं इलेक्ट्रिक और प्लम्बिंग से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ और आपको नई से नई जानकारी देता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा ये बढ़िया वीडियो। आज का सबसे पहले जो हमने कमेंट शामिल किया है उनका नाम है मोहम्मद रिजवान। ये बोलते हैं नाइस वीडियो। तो भाई थैंक यू सो मच। अगला कमेंट है अरुण कन्नाल नारायण अरुण। ये बोलते हैं super useful video, thank you. तो भाई थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कमेंट करने के लिए। अगला कमेंट है पिंटू। ये बोलते हैं toilet cistern अच्छा है या flush cock for Indian toilet seat, please answer दीजिए। तो भाई आपको मैं बताना चाहता हूँ कि इंडियन टॉयलेट सीट के लिए जो होता है वो Flash Cock ही अच्छा होता है और अगर सिस्टर्न लगाते हैं तो उसका मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा होता है, बार बार लीकेज की प्रॉब्लम उसमें आती रहती है, तो इसलिए Flash Cock लगाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। अगला कमेंट है गोविंदा कुमार। ये बोलते हैं पानी टैंक सेट करते हुए दिखाइए और कौन-कौन से मटेरियल लगते हैं। तो भाई जी भाई, इस पर एक वीडियो हमारे चैनल पर पहले से ही बना हुआ है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक ऊपर आई बटन में या डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगा, तो वो वीडियो देख सकते हैं। अगला कमेंट है कुछ भी मुश्किल नहीं लड्डी। ये बोलते हैं हाँ भाई, समझाने का तरीका मुझे बहुत अच्छा लगा, सच में वीडियो देखकर बहुत अच्छा लगा, मज़ा आ गया, दूसरी बार कमेंट कर रहा हूँ, मुझसे रहा नहीं गया, जिस वीडियो में सीखने लायक बहुत कुछ मिला उस वीडियो की मैं तारीफ़ करता हूँ। तो थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत दिल से शुक्रिया भाई ये कमेंट मेरे वीडियो पर करने के लिए। तो अगला कमेंट है मोस्ट व्यूड वीडियो राम। ये बोलते हैं are you doing plumbing but you look like well educated. Okay, thank you so much ये कमेंट करने के लिए। और मैं आपको बता दूं प्लम्बिंग का ये काम जो है तो मेरा प्रोफेशन नहीं है, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया ये कमेंट करने के लिए। अगला कमेंट है रिजवान खान का। ये बोलते हैं वेरी हेल्पफुल वीडियो सर। तो thank you so much Rizwan ji. अगला कमेंट है कुमार प्रीति राजन। ये बोलते हैं नाइस सर, यूट्यूब पे जैसा वीडियो नहीं मिला वो आपके चैनल पर मिलेगा। तो thank you so much Kumar ji आपका ये कमेंट करने के लिए।
अगला कमेंट है आदित्य शर्मा का। ये बोलते हैं जो रेट आपने इस कोटेशन में दिखाए हैं वो किस सिटी के है, क्या आपके पास अहमदाबाद के प्लम्बिंग के रेट कोटेशन है? तो भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ ये जो रेट है ये महाराष्ट्र के रेट है। अगर आपको अहमदाबाद के रेट होना तो मैं आपको ये महाराष्ट्र की एक जो कॉपी है तो उसको कोटेशन की आपको दे दूंगा और इस कोटेशन की कॉपी के हिसाब से आप उसमें रेट कम भी कर सकते हैं या ज़्यादा भी कर सकते हैं, वो आपके हिसाब से आप वहाँ पर मुझसे ज़्यादा लोकल एरिया में अच्छे से जानते हैं, तो इसलिए आप इसमें कोटेशन की कॉपी में रेट बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। अगला कमेंट है ईश्वर दरबार का। ये बोलते हैं प्लम्बर के काम में कितने पैसे लेना चाहिए। तो भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस टॉपिक के ऊपर मैंने एक पहले से ही वीडियो बना के रखा हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगा या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you so much आपका ये कमेंट करने के लिए। अगला कमेंट है प्रिंस इंतज़ार अंसारी। ये जो है तो हमारे दुबई के सब्सक्राइबर है और ये हमेशा कमेंट करते रहते हैं, वीडियो को लाइक करते रहते हैं, तो इनका तहे दिल से मैं शुक्रगुजार हूँ। ये बोलते हैं bade dino baad भाई। तो भाई ऐसी बात है कि मैं कुछ दिनों से बिज़ी था, दूसरे काम में लगा हुआ था, इसलिए वीडियो आपको टाइम पर नहीं दे पाया, लेकिन अब वीडियो कंटिन्यू आती रहेंगी। एक बार फिर मैं आपका दिल से शुक्रगुजार हूँ ऐसी अच्छी अच्छी कमेंट्स करने के लिए।
तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको आपके सारे सवालात के जवाबात इस वीडियो में मिल गए होंगे। अगर मिल गए हैं तो आपको वीडियो कैसा लगा है ये कमेंट करके मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए और आपकी जो सजेशन है वो भी मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताते रहिए। तो मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। Thank you.